Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, पूरे भारतवर्ष में जिस जिस परीक्षा में हिंदी व्याकरण से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं, उन उन परीक्षाओं के लिए दोस्तों मुहावरे से संबंधित आज मैं आपके लिए टॉप 50 प्रश्न लेके आया हूं, जो आपकी प्रतियोगी परीक्षा के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। ये 50 प्रश्न आपको देखने से दोस्तों करीबन 200 मुहावरे हैं वो आपको याद हो जाएंगे और इनमें से एक भी मुहावरा है वो बाहर नहीं जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। अगर आपको हिंदी का कोई भी टॉपिक सर्च करना हो या इंडिया जीके से संबंधित या राजस्थान जीके से संबंधित या साइंस से संबंधित है, तो दोस्तों आप यूट्यूब पे सर्च करने से पहले टॉपिक के नाम के पीछे Aaradhya RAS Academy जरूर लिखें। ठीक है, तो आपको Aaradhya RAS Academy के टॉप इंपॉर्टेंट प्रश्न है वो जरूर मिल जाएंगे। तो देखिए पहला प्रश्न है यहाँ पे, इनमें से कौन सी विशेषता मुहावरों की नहीं है? इनमें से कौन सी विशेषता मुहावरों की नहीं है? यहाँ पे देखिए चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं। तो देखिए मुहावरे पूर्ण वाक्य नहीं होते, वे वाक्यांश होते हैं, बिल्कुल सही है। दूसरा देखिए मुहावरे पूर्ण वाक्य होते हैं, तो ये इसमें गलत हो जाएगा। देखिए मुहावरे है वो पूर्ण वाक्य नहीं होते, वाक्यांश होते हैं। सामान्यतः मुहावरों के अंत में ना शब्द का प्रयोग होता है। किस शब्द का प्रयोग होता है? ना शब्द का प्रयोग होता है। और लोकोक्तियां है वो पूर्ण वाक्य होती है। जैसे उदाहरण में आपको मुहावरे का बताऊं तो आंखें ततेरना, आंखें उठाना, कान का कच्चा होना, कान लगाना, आंखें बिछाना, आंखें फेरना, आंखें मूंदना, कान खोलना। इस देखिए यहाँ पे ना शब्द का प्रयोग हो रहा है मुहावरे के लास्ट में। ठीक है, तो अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? कौन सी मुहावरों की विशेषता नहीं है? तो ब नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए इसमें सेकंड नंबर प्रश्न है, इनमें से किस क्रम में मुहावरा नहीं है? तो कौन से क्रम में दोस्तों मुहावरा है वो नहीं है? तो यहाँ पे सीधा सा देखिए, आप यहाँ पे देखिए आंखों का तारा होना, आंखों में खटकना, आंख के अंधे, गांठ के पूरे और आंखों में धूल झोंकना। अब यहाँ पे आपको दिख रहा होगा दोस्तों ना शब्द, ठीक है, लास्ट में आपको ये ना शब्द दिख रहा है क्या इन चारों ऑप्शन में किस किस के में है? तो देखिए यहाँ पे होना के अंदर है, यहाँ पे खटकना के अंदर है और यहाँ पे झोंकना के अंदर ना है। और द नंबर के ऑप्शन में देखिए यहाँ पे ना नहीं है, तो अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? द नंबर का ऑप्शन ये लोकोक्ति है, मुहावरा नहीं है। द नंबर ऑप्शन सही उत्तर। तीन नंबर प्रश्न है, किस मुहावरे का अर्थ बहुत प्यारा होना है? किस मुहावरे का अर्थ बहुत प्यारा होना है? तो देखिए आंखों का तारा होना, आंखों का तारा होना यानी कि बहुत प्यारा होना। जैसे राम है वो अपनी माँ का आंखों का तारा है, ठीक है, तो आंखों का तारा यानी बहुत प्यारा होना। तो इसका राइट आंसर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और भी देखिए आंखों से संबंधित मैं आपको मुहावरे मुहावरे बताता हूँ। देखिए आंखें पथरा जाना यानी कि इंतजार करते करते थक जाना, आंखें चुराना यानी कि नज़र बचाना, आंखें बदलना यानी कि खिलाफ होना, आंखें की किरकिरी होना, सॉरी आंख की किरकिरी होना यानी कि अप्रिय लगना, आंखें खुलना, होश आना, आंख लगना, झपकी लगना, ठीक है, आंख मारना यानी कि इशारा करना, आंखें मूंदना यानी कि निधन हो जाना, ठीक है। तो इसका right answer A number option हो जाएगा। नेक्स्ट है, कौन से मुहावरे का अर्थ चौकन्ना होना है? तो चौकन्ना होना है ये कौन से मुहावरे का अर्थ है? तो यहाँ पे देखिए अपन आ, कोई कुत्ता अगर सो रहा होता है तो अपन उसके पास से निकलते हैं तो दोस्तों उसके ऑटोमेटिक उसके कान खड़े हो जाते हैं, थोड़ी सी आवाज़ आती है, यानी कि दोस्तों इसमें कान खड़े होना यानी कि चौकन्ना होना, बे नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए इसमें यहाँ पे देखिए कान का कच्चा होना, इसका मतलब क्या है? तो इसका मतलब होता है शीघ्र विश्वास करना, और यहाँ पे कान लगाना का मतलब होता है ध्यान से सुनना, ठीक है, और कान में रुई डालना का मतलब होता है अनसुना करना, ठीक है। तो यहाँ पे कान खड़े करना होना इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है पांच नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए किसी के सामने मेरी आदत नहीं है, यहाँ पे दोस्तों खालिस्तान में कौन सा मुहावरे का प्रयोग होगा ये अपने को बताना है। किसी के सामने हाथ फैलाना मेरी आदत नहीं है, क्या है? हाथ फैलाना मेरी आदत नहीं है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है सिक्स नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए किस मुहावरे का अर्थ प्रतिष्ठा नष्ट हो जाना है? किस मुहावरे का अर्थ है प्रतिष्ठा नष्ट हो जाना है? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों नाक कटना, नाक कटना यानी कि बेइज्जती होना यानी कि प्रतिष्ठा है वो नष्ट होना, तो यहाँ पे द नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। यहाँ पे देखिए नाक का बाल होना, नाक का बाल का मतलब क्या होता है? नाक का बाल होना यानी कि अत्यधिक प्यारा होना। आगे देखिए नके, नाक में नकेल कसना, नाक में नकेल कसना मतलब वश में करना। तीसरा देखिए मक्खी नाक पर न बैठने देना, यानी कि दोस्तों मक्खी नाक पर न बैठने देना, तो इसका मतलब हो जाएगा इज्जत खराब न होने देना, ठीक है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर the number option. आगे देखिए सात नंबर प्रश्न है, किस क्रम में मुहावरे का सही अर्थ नहीं है? तो कौन से क्रम में मुहावरे का सही अर्थ नहीं है? तो यहाँ पे देखिए अंकुश लगाना यानी कि रोक लगाना बिल्कुल सही है। अकल के अंधे होना यानी कि मूर्ख होना बिल्कुल सही है। अंगूर खट्टे होना, चाही हुई वस्तु प्राप्त होना, ये इसमें गलत हो जाएगा, ठीक है। देखिए अंगूर खट्टे होना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? अप्राप्त वस्तु की अपेक्षा करना। जैसे आपने सुना ही होगा कि लोमड़ी को लोंग लोमड़ी के अंगूर हाथ नहीं आए थे, तो उन्होंने कहा था कि ये अंगूर खट्टे हैं, ठीक है। तो आपने वो कहानी तो सुनी होगी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा छह नंबर का ऑप्शन यहाँ पे गलत दे रखा है, ठीक है, चाहिए हुई वस्तु प्राप्त होना, ठीक है। आगे देखिए अपना उल्लू सीधा करना यानी कि स्वार्थ सिद्ध करना, छह नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आठ नंबर प्रश्न है, किस क्रम में मुहावरे का सही अर्थ नहीं है? तो कौन से क्रम में मुहावरे का सही अर्थ नहीं है? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, कोलू का बैल होना यानी कि निरंतर काम में लगे रहना, टोपी उछालना यानी कि खुशी से नाचना, ये दोस्तों इसमें गलत हो जाएगा। टोपी उछालना मुहावरे का अर्थ होता है बेइज्जती करना। क्या है होता है? बेइज्जती करना, ठीक है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा इसमें ब नंबर का ऑप्शन, बाकी के इसमें और सही है। हाथों के तोते उड़ जाना यानी कि होश खो जाना, लाल पीला होना यानी कि गुस्सा करना, ब नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, आसमान टूटना मुहावरे का अर्थ क्या है? तो दोस्तों आसमान टूटना मुहावरे का अर्थ, तो इसका मतलब होता है दोस्तों विपत्ति आना। क्या होता है? विपत्ति आना। तो इसमें द नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, चिराग तले अंधेरा होना मुहावरे का अर्थ है। चिराग तले अंधेरा होना मुहावरे का अर्थ क्या है? तो इसका अर्थ हो जाएगा दोस्तों स्वयं का दोष दिखाई न देना, स्वयं का दोष दिखाई न देना, ये इसका सही अर्थ है। द नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, कलई खुलना मुहावरे का अर्थ है। तो दोस्तों कलई खुलना मुहावरे का अर्थ क्या है? तो वो है दोस्तों रहस्य खुल जाना, रहस्य खुल जाना यानी कि रहस्य का प्रकट हो जाना या रहस्य खुल जाना कलई खुलने का मतलब होता है। तो इसमें बे नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए बारह नंबर का प्रश्न है, निन्यानवे के फेर में पड़ना मुहावरे का सही अर्थ है। तो निन्यानवे के फेर में पड़ना यानी कि धन जोड़ने में लगे रहना, धन जोड़ने में लगे रहना। तो इसमें ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए तेरह नंबर का प्रश्न है, चुल्लू भर पानी में डूबना मुहावरे का अर्थ है।
चुल्लू भर पानी में डूबना मुहावरे का अर्थ है। तो दोस्तों इसका अर्थ क्या हो जाएगा? वो है इसमें दोस्तों लज्जा के मारे मुंह नहीं दिखाना, लज्जा के मारे मुंह नहीं दिखाना, ये दोस्तों चुल्लू भर पानी में डूबने का सही अर्थ है, ठीक है, मुहावरे का। तो इसमें बे नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, यानी कि लज्जा के मारे मुंह नहीं दिखाना। नेक्स्ट चौदह नंबर का प्रश्न है, घाट घाट का पानी पीना मुहावरे का अर्थ है। तो इसका मतलब हो जाएगा दोस्तों वो है बहुत अनुभवी होना, बहुत अनुभवी होना, यानी कि घाट घाट का पानी पीना मुहावरे का अर्थ है, ठीक है। तो इसमें छह नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट पंद्रह नंबर का प्रश्न है, आकाश पाताल एक करना मुहावरे का अर्थ है। तो इसका मतलब हो जाएगा दोस्तों वो है पूरी शक्ति लगा देना, पूरी शक्ति लगा देना। जैसे राम अपनी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी के लिए पूरी शक्ति लगा दी, ठीक है। तो इसका राइट आंसर यानी कि आकाश पाताल एक कर दिया, the number option सही उत्तर। सोलह नंबर का प्रश्न है, द्रौपदी का चीर होना मुहावरे का क्या अर्थ है? तो इसका अर्थ हो जाएगा दोस्तों वो है समाप्त ही न होना, समाप्त ही न होना, यानी कि किसी वस्तु का समाप्त ही न होना। तो इसका राइट आंसर छह नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए सत्रह नंबर प्रश्न, किस क्रम में मुहावरे का सही अर्थ नहीं है? तो कौन से क्रम में मुहावरे का सही अर्थ है वो नहीं है। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, अंगूठा दिखाना, अंगूठा दिखाने का मतलब यहाँ पे शाबाशी देना नहीं होता, ठीक है। यहाँ पे अंगूठा दिखाना यानी कि मना करना, क्या होता है? मना करना, ठीक है। दूसरा देखिए फूले न समाना यानी कि अत्यंत प्रश्न होना, उन्नीस बीस का अंतर होना यानी कि थोड़ा बहुत अंतर होना, ईंट का जवाब पत्थर से देना यानी कि दुष्ट के साथ दुष्टता करना। तो इस प्रश्न का right answer A number option हो जाएगा। आगे देखिए, उल्टी गंगा बहाना मुहावरे का क्या अर्थ है? उल्टी गंगा बहाना मुहावरे का क्या अर्थ है? तो इसका मतलब हो जाएगा दोस्तों इसमें वो है रीति के विपरीत कार्य करना, रीति के विपरीत कार्य करना उल्टी गंगा बहाने बहाना का सही अर्थ हो जाएगा, रीति के विपरीत कार्य करना। आगे देखिए, किस क्रम में मुहावरे का सही अर्थ नहीं है? तो कौन से क्रम में मुहावरे का सही अर्थ नहीं है? तो यहाँ पे देखिए सांप सूंघना यानी कि स्फूर्ति आ जाना, ये गलत हो जाएगा। सांप सूंघना यानी कि निष्क्रिय हो जाना, ठीक है, क्या हो जाना? निष्क्रिय हो जाना, ठीक है। और रंग बदलना यानी कि बदल जाना, ठीकरा फोड़ना, दोष लगाना, छूमंतर होना यानी कि गायब हो जाना। तो इसका राइट आंसर ए नंबर का ऑप्शन हो जाएगा। आगे देखिए, किस क्रम में मुहावरे का सही अर्थ नहीं है?
मुहावरे का सही अर्थ नहीं है, यानी कि देखिए दाल में काला होना यानी कि संदेह होना बिल्कुल सही है, ठीक है। बछिया का ताऊ होना यानी कि दोस्तों इसमें मूर्ख होना, ठीक है। चांदी का जूता मारना, पुरस्कार देना, ये गलत हो जाएगा दोस्तों इसमें। चांदी का जूता मारना मतलब रिश्वत देना, क्या होता है चांदी का जूता मतलब चांदी का जूता मारना तो रिश्वत देना, खून पीना, तंग करना, ठीक है, बिल्कुल सही है। तो इसका राइट आंसर छह नंबर ऑप्शन हो जाएगा। आगे देखिए, गड़े मुर्दे उखाड़ना मुहावरे का अर्थ क्या है? तो इसका सही अर्थ हो जाएगा वो है दोस्तों पुरानी बातों को दोहराना, पुरानी बातों को दोहराना, ब नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, किस क्रम में मुहावरे का सही अर्थ नहीं है? तो कौन से क्रम में मुहावरे का सही अर्थ नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है घी के दिए जलाना यानी कि असंभव कार्य करना। घी के दिए जलाना मतलब खुशियां मनाना, यहाँ पे असंभव कार्य करना ये गलत दे रखा है। अंगद का पैर यानी कि अडिग रहना, आस्तीन का सांप यानी कि महान धोखेबाज, गले का हार होना यानी कि बहुत प्रिय होना। तो इस प्रश्न का right answer the number option हो जाएगा। आगे देखिए, किस क्रम में मुहावरे का सही अर्थ नहीं है? कौन से क्रम में मुहावरे का सही अर्थ नहीं है? तो यहाँ पे देखिए सीधा सा आपको यहाँ पे दिख रहा होगा दाने दाने को तरसना, यहाँ पे बहुत प्रयास करना लिख रखा है, यानी कि बहुत गरीब होना, बहुत गरीब होना, ये दोस्तों दाने दाने को तरसने का सही अर्थ हो जाएगा। तो इसका right answer A number option हो जाएगा। देखिए, धूप में बाल सुखाना यानी कि अनुभवहीन होना, पेट में चूहे कूदना, बहुत भूख लगना, रंग में भंग करना यानी कि मजा किरकिरा करना। तो ये बाकी के तीन सही है, A number option right answer. Next है, किस क्रम में मुहावरे का सही अर्थ नहीं है? तो यहाँ पे देखिए लोहा बजाना यानी कि काम धंधा करना, यानी कि लोहा बजाना मुहावरे का सही अर्थ क्या हो जाएगा? शस्त्रों से युद्ध करना, शस्त्रों से युद्ध करना ये हो जाएगा लोहा बजाने का सही अर्थ है। और सिर पर कफन बांधना, मरने को तैयार रहना बिल्कुल सही है। घड़ों पानी पड़ना तो बेइज्जती होना, चींटी पर निकल, चींटी के पर निकलना यानी कि विनाश के निकट होना। तो इस प्रश्न का राइट आंसर बे नंबर ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट है, डेढ़ चावल की खिचड़ी पकाना मुहावरे का सही अर्थ क्या हो जाएगा? तो इसका मतलब हो जाएगा अपना मत अलग रखना, अपना मत अलग रखना, सही नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, किस क्रम में मुहावरे का सही अर्थ नहीं है? तो कौन से क्रम में मुहावरे का सही अर्थ नहीं है? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, पांचों अंगुलियां घी में होना यानी कि काम की अधिकता होना, पांचों अंगुलियां घी में होना इसका मतलब होता है चारों ओर लाभ होना। ये काम की अधिकता यहाँ पे गलत दे रखा है, ठीक है। पांचों अंगुलियां घी में होना मतलब चारों ओर लाभ होना, चौपट करना यानी कि नष्ट करना, गुरु घंटाल होना यानी कि बहुत चालाक होना, बाल बाल बचना यानी कि कठिनाई से बचना। तो इस प्रश्न का राइट आंसर सही नंबर ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट, खेत रहना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? तो इसका मतलब हो जाएगा शहीद हो जाना, क्या हो जाएगा? खेत रहना यानी कि शहीद हो जाना। आगे देखिए, किस क्रम में मुहावरे का सही अर्थ नहीं है? तो कौन से क्रम में मुहावरे का सही अर्थ नहीं है? तो यहाँ पे देखिए, मन मारना यानी कि उदास होना, सिक्का जमाना यानी कि प्रभाव स्थापित करना। तीसरा देखिए इसमें राई का पहाड़ बनाना यानी कि बहुत मेहनत करना, ये गलत हो जाएगा। राई का पहाड़ बनाना मतलब बड़ा चढ़ाकर कहना, ठीक है। और टेढ़ी खीर होना, कठिन काम होना, ठीक है। तो इसका राइट आंसर छह नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। उनतीस नंबर प्रश्न है, ईद का चांद होना मुहावरे का क्या अर्थ है? ईद का चांद होना मुहावरे का क्या अर्थ है? तो वो है दोस्तों बहुत दिनों बाद दिखाई देना। छह नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, आगे देखिए तीस नंबर प्रश्न है, किस क्रम में मुहावरे का सही अर्थ नहीं है? तो कौन से क्रम में मुहावरे का सही अर्थ नहीं है? तो यहाँ पे दोस्तों देखिए, अरमान निकालना यानी कि हजरत पूरी करना, ईंट से ईंट बजाना यानी कि नष्ट भ्रष्ट करना, दांतों तले अंगुली दबाना यानी कि जल्दी जल्दी खाना, ये अपना गलत हो जाएगा। दांतों तले अंगुली दबाना मतलब आश्चर्यचकित होना, क्या हो जाएगा? आश्चर्यचकित होना। तो अपना राइट आंसर इसमें छह नंबर ऑप्शन हो जाएगा। यहाँ पे जल्दी जल्दी खाना गलत दे रखा है, धाक जमाना यानी कि रोप दिखाना, ठीक है, छह नंबर ऑप्शन सही उत्तर। इकतीस नंबर प्रश्न है, किस क्रम में मुहावरे का सही अर्थ नहीं है? तो कौन से क्रम में मुहावरे का सही अर्थ नहीं है? देखिए दोस्तों इसमें आंच न आने देना यानी कि हानि या कष्ट न होने देना, कूप मंडूक होना, कूप मंडूक होना, तो यहाँ पे होनहार होना कम गलत दे रखा है। कूप मंडूक होना यानी कि अल्पज्ञ होना, तो इस प्रश्न का राइट आंसर बे नंबर का ऑप्शन हो जाएगा। यहाँ पे होनहार होना गलत दे रखा है। हवाई किले बनाना यानी कि थोती कल्पना करना, मन मारना यानी कि इच्छाओं पर नियंत्रण करना, ठीक है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर बे नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए बत्तीस नंबर प्रश्न है, बाल की खाल निकालना मुहावरे का सही अर्थ क्या हो जाएगा? तो इसका मतलब होता है वो है अनावश्यक बारीकी में जाना, अनावश्यक बारीकी में जाना, the number option सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, मुहावरे के गलत गलत प्रयोग से कौन सा वाक्य शुद्ध नहीं है? तो कौन सा वाक्य इसमें शुद्ध नहीं है? तो यहाँ पे देखिए, प्रधानमंत्री ने देश का धुआंधार दौरा किया, तो ये इसमें गलत हो जाएगा, ठीक है। देखिए प्रधानमंत्री ने देश का तूफानी दौरा किया, ये शुद्ध वाक्य है, धुआंधार दौरा गलत हो जाएगा इसमें, ठीक है। तो इसका राइट आंसर बे नंबर ऑप्शन हो जाएगा, ये शुद्ध वाक्य नहीं है, बाकी के इसमें और तीनों है शुद्ध वाक्य है। आगे देखिए चौंतीस नंबर प्रश्न है, अच्छे दिन आना मुहावरे का क्या अर्थ है? तो इसका मतलब हो जाएगा दोस्तों वो है भाग्य खुलना, तो इसमें ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, डकार जाना मुहावरे का अर्थ है, डकार जाना मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा? वो है हड़प जाना, क्या हो जाएगा? हड़प जाना, बे नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, पेट काटना मुहावरे का क्या अर्थ है? पेट काटना मुहावरे का क्या अर्थ है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें पेट काटना मुहावरे का अर्थ है बहुत कंजूसी करना। तो द नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, किस मुहावरे का अर्थ भाग जाना है? तो कौन से मुहावरे का अर्थ है वो भाग जाना है? तो वो है दोस्तों हवा जाना, यानी कि हवा हो जाना। मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा? भाग जाना, ठीक है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर छह नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाना, हो जाएगा, ठीक है। देखिए मुंह मोड़ना दे रखा है, मुंह मोड़ना का मतलब क्या होता है? ध्यान न देख देना। सिर उठाना दे रखा है, सिर उठाना का मतलब क्या होता है? विद्रोह करना। और देखिए मुंह की खाना यानी कि अपमानित होना, ठीक है। तो यहाँ पे हवा हो, हवा हो जाना छह नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। अड़तीस नंबर प्रश्न है, बाल बांका न होना मुहावरे का क्या अर्थ है? बाल बांका न होना मुहावरे का क्या अर्थ है? तो वो है दोस्तों कुछ भी नुकसान न होना, कुछ भी नुकसान न होना। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा द नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, आग में घी डालना मुहावरे का क्या अर्थ है? आग में घी डालना मतलब क्या हो जाएगा? क्रोध को और भड़काना, क्रोध को और भड़काना, ये अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए, अग्नि परीक्षा देना मुहावरे का अर्थ है। अग्नि परीक्षा देना मुहावरे का अर्थ है, तो दोस्तों क्या हो जाएगा? तो वो है इसमें कठिन परिस्थिति में पढ़ना, कठिन परिस्थिति में पढ़ना, सही नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, बाधा डालने के लिए उपयुक्त मुहावरा है। बाधा डालने के लिए उपयुक्त मुहावरा है वो कौन सा है? तो वो है रोड़ा अटकाना। द नंबर ऑप्शन सही उत्तर, रोड़ा अटकाना। नेक्स्ट है, इनमें से किस वाक्य में मुहावरे का गलत प्रयोग हुआ है? तो कौन से वाक्य का इसमें मुहावरे का गलत प्रयोग हुआ है? तो इसमें सीधा सा आपको दिख रहा होगा, उसे व्यापार में इतना घाटा हुआ कि उसकी चांदी कट गई, ये गलत हो जाएगा दोस्तों इसमें, ठीक है। तो अपना राइट आंसर छह नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए तियालीस नंबर प्रश्न है, बहुत उधम मचाना वाक्य के लिए सही मुहावरा है। तो बहुत उधम मचाना यानी कि दोस्तों सिर पर उठा लेना, तो इसमें ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, डंका बजाना मुहावरे का सही अर्थ क्या हो जाएगा? डंका बजाना यानी कि दोस्तों प्रतिष्ठित हो जाना, ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर, प्रतिष्ठित हो जाना। नेक्स्ट है, किस क्रम में मुहावरे का सही अर्थ लिखा है? तो कौन से क्रम में मुहावरे का सही अर्थ लिखा गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो देखिए फटे हाल होना यानी कि बहुत गरीब होना, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा, बे नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, किस क्रम में मुहावरे का सही अर्थ नहीं है? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, अपनी खिचड़ी अलग पकाना यानी कि सबसे अलग रहना, आंखें खुलना यानी कि वास्तविक का वास्तविकता का बोध होना, आसमान से बातें करना यानी कि बहुत ऊंचा होना, यहाँ पे देखिए जहर उगलना, कठिन कार्य करना, ये इसमें गलत हो जाएगा। जहर उगलना का मतलब होता है कड़वी बातें करना, द नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, किस क्रम में मुहावरे का सही अर्थ नहीं है? तो कौन से क्रम में मुहावरे का सही अर्थ नहीं है? तो यहाँ पे देखिए हवा से बातें करना यानी कि पागल होना, ये इसमें गलत हो जाएगा। देखिए हवा से बातें करना मतलब बहुत तेज दौड़ना, ठीक है, और बात बनाना यानी कि बहाना करना, मुंह तोड़ जवाब देना यानी कि शब्दों का कट, सब कठोर शब्दों में कहना, घोड़े बेचकर सोना यानी कि निश्चित होना। तो इसमें सही नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए किस क्रम में मुहावरे का सही अर्थ नहीं है? तो कौन से क्रम में मुहावरे का सही अर्थ नहीं है? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों इसमें भौहें चढ़ाना यानी कि क्रुद्ध होना, चकमा देना, यहाँ पे देखिए सम्मान देना गलत हो जाएगा इसमें, चकमा देना यानी कि धोखा देना, ठीक है, और कंठ का हार होना यानी कि बहुत प्रिय होना, खाक छाना यानी कि बहुत खोजबीन करना। तो इसका राइट आंसर बे नंबर ऑप्शन हो जाएगा। 49 नंबर प्रश्न है, किस क्रम में मुहावरे का सही अर्थ नहीं है? तो मुहावरे का सही अर्थ है वो किसमें नहीं है? तो देखिए आटे दाल का भाव मालूम होना यानी कि रोजगार मिलना, ठीक है, ये दोस्तों इसमें गलत दे रखा है, यानी कि बड़ी कठिनाई में पड़ना। आटे दाल का भाव मालूम होना मतलब बड़ी कठिनाई में पड़ना। ईंट से ईंट बजाना, नष्ट कर देना, आनाकानी करना, टाल मटोल करना, अक्कल पर पत्थर पड़ना, बुद्धि भ्रष्ट होना। तो इस प्रश्न का right answer A number option हो जाएगा। आगे देखिए पचास नंबर का प्रश्न है, किस क्रम में मुहावरे का सही अर्थ नहीं है? किस क्रम में मुहावरे का सही अर्थ नहीं है? यहाँ पे देखिए खून सूखना यानी कि भयभीत होना, ठीक है, बिल्कुल सही है। ओखली में सिर देना, बाधा दूर करना, ये गलत हो जाएगा दोस्तों, यानी कि ओखली में सिर सिर देना मतलब जानबूझकर विपत्ति में फंसना, ये अपना इसमें गलत हो जाएगा। बाधा दूर करना, तो बे नंबर ऑप्शन अपना राइट आंसर हो जाएगा। घी के दिए जलाना यानी कि खुशियां मनाना, टांग अड़ाना यानी कि बिना मतलब परेशान करना। तो इस प्रश्न का राइट आंसर बे नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। ये मैंने आज आपको जो टॉप पचास प्रश्न हैं ये मुहावरों से संबंधित करवाए हैं। प्रश्न आपको कैसे लगे कमेंट करके जरूर बताएं। कल मैं आपके लिए लोकोक्ति से संबंधित टॉप पचास प्रश्न लेके आऊँगा, इसलिए Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल के साथ में जुड़े रहिए और कोई भी टॉपिक सर्च करो तो उस टॉपिक के नाम के आगे Aaradhya RAS Academy लिख के जरूर सर्च करें, ताकि Aaradhya RAS Academy के वीडियो है वो आपको टॉप इंपॉर्टेंट प्रश्नों के साथ मिले। Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।